Loksabha Chunav दो हज़ार चौबीस के मद्देनजर Congress पार्टी ने हैदराबाद लोकसभा सीट से अपने उम्मीदवार का ऐलान किया। Congress ने MOHAMMED WALIULLAH SAMEER को हैदराबाद से अपना उम्मीदवार बनाया है। इस सीट पर समीर की सीधी लड़ाई ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी कि A I am I am के अध्यक्ष ASADUDDin OWAISI से होगी। ओवैसी इस सीट पर मौजूदा सांसद हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक हैदराबाद लोकसभा क्षेत्र से Congress उम्मीदवार समीर वलीउल्लाह ने मंगलवार यानी कि तेईस अप्रैल को हैदराबाद जिला कलेक्ट्रेट में रिटर्निंग ऑफिसर के पास अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। उनके साथ पूर्व मंत्री और राज्य सरकार के सलाहकार एम डी अली शबीर, ओबेदुल्लाह कोतवाल और अन्य लोग भी थे। समीर वलीउल्लाह वर्तमान में Congress की हैदराबाद जिला समिति के अध्यक्ष के रूप में कार्यरत हैं। समीर वलीउल्लाह के नाम से पहले खबर थी कि सुप्रीम कोर्ट की वकील शहनाज तबस्सुम को Congress ओवैसी के खिलाफ मैदान में उतारेगी। इसके अलावा ये भी बताया गया कि पार्टी के भीतर के वरिष्ठ मुस्लिम नेता भी उनके नाम से नाखुश थे क्योंकि वो एक बाहरी थे। हो सकता है इसी वजह से उनके नाम पर Congress ने अपनी मुहर फिलहाल नहीं लगाई। हो सकता है इसी वजह से उनके नाम पर Congress ने मुहर नहीं लगाई। इसके अलावा हैदराबाद सीट के लिए टेनिस स्टार सानिया मिर्जा का नाम भी चर्चा में था, हालांकि उनके नाम को भी खारिज कर दिया गया।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.